नमस्कार मित्रों, गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं doctor Pankaj Kumar Mishra, associate professor, Saint Stephen's College, एक बार फिर से आप लोगों के समक्ष मृच्छकटिकम् के चतुर्थ अंक को लेकर के उपस्थित हूं और जिस चतुर्थ अंक में शर्विलक मदनिका का विमोचन वसंत सेना के साथ करवाता है। जो मूल कहानी अभी हम लोग देख पा रहे थे उसको इस ढंग से समझते हैं कि जब ज्ञात होता है मदनिका को कि चारुदत्त के घर में सेंध मार करके यह आभूषण शर्विलक ने लाया है और उसी आभूषण को दे करके वसंत सेना से मदनिका को छुड़ाया जाना है, तो थोड़ा सा क्षोभ होता है मदनिका के मन में, क्योंकि चारुदत्त के घर में चोरी से उसके मन में कष्ट है, क्योंकि वह वह चारुदत्त है जिसके ऊपर में वसंत सेना अनुरक्त है। इसी क्रम में एक उपाय ढूंढा जाता है और मदनिका सलाह देती है, परामर्श देती है शर्विलक को कि तुम जाकर के वसंत सेना से कहो कि ऐसे ऐसे मुझे चारुदत्त ने भेजा है यह आभूषण लेकर के, और उसने कहा है कि ये आभूषण आप तक पहुंचा दें, ताकि जो शर्विलक का जो चरित्र है वो चरित्र प्रदूषित ना हो कि यह चोरी करके लाया हुआ है। इसके आगे जब हम चर्चा पाते हैं तो मदनिका अपने साथ ले जाती है शर्विलक को वसंत सेना के पास, और मद, मद, मदनिका पहले परमिशन लेती है वसंत सेना से कि एक ब्राह्मण आया है जो ब्राह्मण आपसे मिलना चाहता है। उसी पर थोड़ा सा एक हास परिहास करती है वसंत सेना मदनिका के साथ कि भाई आपको कैसे मालूम कि ये उनका स्वजन है आदि आदि। खैर, मदनिका आज्ञा लेकर के और शर्विलक को लेकर के पहुंचती है। शर्विलक पास में जाकर के और एक अभिवादन है जो अभिवादन करती करता है वसंत सेना का। अभिवादन क्या करना, चूंकि ब्राह्मण है तो ब्राह्मण सामान्यतया प्रणाम तो नहीं कहेगा, लेकिन यहां पर ध्यान रखेंगे क्यों नहीं कहेगा। प्रश्न यह नहीं है कि नहीं कहेगा, कहना चाहिए, लेकिन एक प्रोटोकॉल है, एक शिष्टाचार है कि कहां पर प्रणाम और कहां पर आशीर्वाद देना है। तो तदनुसार शर्विलक यहां पर वसंत सेना के लिए स्वस्ति भवत्यै यह वाक्य प्रयोग करता है, अर्थात आपका कल्याण हो।
तो इस तरह से conversation between Sharvilaka and Vasant Sena जो है वो बेसिकली कंटिन्यूज वो स्टार्ट्स करते हैं ये आपस में। वसंत सेना आर्य को प्रणाम मतलब शर्विलक को प्रणाम करती है, अभिवादन करती है, वह भी आर्य वंदे। और उपविशत आर्य है, अर्थात आप लें और अपना स्थान ग्रहण करें, बैठें। ये एक बेसिक शिष्टाचार है, कहीं भी किसी भी जगह कोई आते हैं तो प्रणाम करके इमीडिएटली उनके प्रति जो एक शिष्टाचार है वो आसन आदि, चेयर आदि बैठने के लिए कहते हैं। तो वसंत सेना भी उसी के अधीन शिष्टाचार का परिपालन करती है। अब शर्विलक अपना बिना किसी भूमिका के, बिना किसी इधर उधर की बात किए हुए डायरेक्ट टू द पॉइंट बात करता है कि सार्थवाह त्वाम विज्ञापयति। कि सार्थवाह, जैसा हम लोग सभी जानते हैं कि यह सार्थवाह कोई और नहीं, चारुदत्त है, व्यापारी है। तो व्यापारी चारुदत्त अर्थात सार्थवाह त्वाम विज्ञापयति। त्वाम अब डायरेक्ट जो है हिट है वसंत सेना को कि आपको, तुमको चारुदत्त यह कहता है, तुमको लिए, तुम्हारे लिए यह बातें संदेश भेजवाता है। क्या? कि जर्जरत्वाद गृहस्य दूरक्ष्यमिदम भांडम, कि गृहस्य जर्जरत्वाद, घर के टूटे फूटे जर्जर होने के कारण इदम भांडम, ये जो भांड है, भांड अर्थात जो आभूषण की पेटी है, उस पेटी की रक्षा कर पाना जो है दूरक्ष्यम अर्थात अत्यंत दुष्कर है, अत्यंत कठिन है। तदगृह्यताम, आप इसे स्वीकार करें। अब जो मैंने अपने पूर्व के व्याख्यान में भी दो तीन विषय की चर्चा की थी यहाँ पर कि चारुदत्त का घर जर्जर नहीं है, चारुदत्त की दशा जर्जर है, चारुदत्त गरीबी में है, इसलिए उनकी अवस्था, उनकी जो व्यवस्था है, जो गृह के भीतर की व्यवस्था है, धन संपत्ति आदि की दृष्टि से जर्जर है, घर जर्जर नहीं है। क्यों? क्योंकि जब सेंध मारने के लिए शर्विलक आया था तो वह बखूबी दीवार आदि का माप उनकी जानकारी लेता है और घर भी जब जाता है तो घर के भी जो दीवार आदि की दशा जो है स्थापत्य की दृष्टि से वो अनुकूल है। क्योंकि ऐसा नहीं है कहीं पर यह सूचना कि चारुदत्त ने व्यापार में घाटा के कारण, व्यापारिक पतन के कारण अपना घर द्वार बेच लिया है और कोई सामान्य सा घर खरीद के उस घर में रहता है, ऐसा कहीं उल्लेख नहीं मिलता है। घर तो वही है, लेकिन उस घर में रहन सहन, खान पान, पहनावा, ओढ़ावा आदि जो पूर्वकालीन स्थिति थी वह परिवर्तित हो गई है। तो आर्थिक दृष्टि से जर्जर है, लेकिन स्थापत्य की दृष्टि से जर्जर नहीं है। इसलिए यह बात यहाँ पे सविशेष ध्यातव्य है कि कहीं कॉन्ट्राडिक्शन तो नहीं है, कहीं दोनों में अंतर तो एक जगह तो आपने घर की स्थिति अच्छी बताई, मकान की दीवार की स्थिति अच्छी बताई, और दूसरी जगह यहाँ जर्जर कह रहे हैं।
और दूरक्ष्यमिदम भांडम, स्पष्ट है कि चूँकि जर्जर होगा तो हो सकता है कि चोर चोरी कर लें, इसलिए इस बर्तन की रक्षा कर पाना कठिन है। तो इस दृष्टि से यह वाक्य समीचीन प्रतीत तो होता है। तो शर्विलक मानो एक मिथ्या आवरण लेते हुए, चारुदत्त के नाम का सहारा लेते हुए वसंत सेना को वह आभूषण समर्पित करना चाहता है मदनिका के परामर्श से। इति मदनिकायाः समर्प्य प्रस्थित है। और वह जो भांड है वो मदनिका के हाथ में जाकर के शर्विलक रख देता है और वहाँ से निकल पड़ता है। वसंत सेना एड्रेस करती है, यानी अबाउट टू एग्जिट जिसे कहते हैं। वो शर्विलक नाटकीय दृष्टि से जो प्रस्थान द्वार है, उस प्रस्थान द्वार के पास पहुँचने वाला होता ही है कि वसंत सेना पीछे से आवाज़ देती है, आर्य ममापि तावत प्रतिसंदेशम तत्रार्यो नयतु। ममापि मेरी भी, तावत प्रतिसंदेशम मेरी भी तब तक जो संदेश है उस संदेश को तत्र आर्यो नयतु, आर्य ले जाएँ, अपने साथ ले जाएँ। दूसरे शब्दों में आप चारुदत्त के समीप से आए हैं तो मेरे भी कुछ संदेश हैं उस आर्य चारुदत्त के लिए, तो वहाँ तक मेरे भी संदेश जो है उस संदेश को आप ले जाएँ। अब बेचारा वसंत जो शर्विलक है वो फंस जाता है, क्योंकि शर्विलक तो मदनिका के परामर्श से झूठ बोल रहा है कि चारुदत्त ने भेजा है। चारुदत्त और शर्विलक आज तक कभी आमना सामना नहीं हुआ है, बल्कि चारुदत्त का नाम सुना तक नहीं था शर्विलक ने। और यहाँ तक स्थिति उत्पन्न हो गई थी कि चार चारुदत्त के संदर्भ के कारण मदनिका ने मदनिका के ऊपर शर्विलक ने अविश्वास उत्पन्न किया था और पूरे के पूरे नारी समुदाय के बारे में शर्विलक ने क्या क्या कह रखा था कि नारी जो है वो चतुर होती है, किसी के होती नहीं है, देखती किसी और को है, बात किसी और से कहती है, दिल में कोई और है और शारीरिक संबंध किसी और से बनाती है। तो ऐसी कतिपय ऐसी बातें शर्विलक ने कहा था। तो जिस चारुदत्त को देखा ही नहीं है, यहाँ पर एक प्रकार से अब वह ट्रैप हो गया है शर्विलक और अपने मन कहता है कस्तत्र यास्यति, अरे भाई वहाँ कौन जाएगा, यानी अपने मन में कहता है वसंत सेना के उस संदेश को लेकर के कि वहाँ जाएगा कौन, मैं तो जाने से रहा। लेकिन अब चूँकि फंसा हुआ है शर्विलक तो आज्ञा तो माननी पड़ेगी ही। तो पूछ बैठता है, कह प्रति संदेश, आपका कौन सा रिप्लाई है, ऐसा क्या संदेश है आपका, आप बताएँ और मैं यह संदेश जाकर के वसंत सेना से सुना आऊँगा।
वसंत सेना कहती है, प्रतिच्छतु आर्य मदनिका। हम्म। शर्विलक ने तो सोचा था कोई बातों का संवाद होगा, बातों का संदेश होगा कि धन्यवाद कहेगी, आपने इतने दिनों तक आभूषण को बचाए रखा, इसके लिए धन्यवाद आदि कहेंगी वसंत सेना। लेकिन ये तो कुछ उल्टी ही बात आ गई कि मदनिका को ग्रहण करें, मदनिका को स्वीकार करें, मदनिका को आप अपने साथ ले जाएं। शर्विलक अचानक भवती न खल्ववगच्छामि। अब ये एक्टिंग है, ये एक्ट करना पड़ रहा है शर्विलक को, क्योंकि शर्विलक का तो उद्देश्य यही है कि चोरी के आभूषण से वसंत सेना के पास से मदनिका को छुड़ाना। तो बात तो एक ही चीज चल रही है, लेकिन वसंत सेना ने जिस प्रकार से शर्विलक को ट्रैप किया है, उस आधार पर वसंत सेना के मुख से यह कथन सुनना कि आर्य आप मदनिका को अपने साथ ले जाएं, बातों में तारतम्य नहीं है, कोई संबंध नहीं बन रहा है। तो इसीलिए शर्विलक को एक्ट करते हुए कहना पड़ रहा है कि भवती अर्थात हे आदरणीय वसंत सेना, न खल्ववगच्छामि। मैं समझ नहीं पाया। आज भी हम लोग अपनी बातों में कह देते हैं, पूछ बैठते हैं, मतलब तात्पर्य क्या है, क्या कहना चाहते हो, आदि इस तरह की बातें होती है। तो शर्विलक का भी यही भाव है कि आप कहना क्या चाह रही हैं। वसंत सेना कहती है अहम अवगच्छामि, भाई आप चिंता न करें, मैं समझ रही हूं ना, मैं आपको कह रहा कह रही हूं ना कि आप मदनिका को अपने साथ ले जाइए। शर्विलक फिर प्रश्न करता है, कथम, अरे कैसे, जरा हमें बताएं कि आप क्या समझ रही हैं, मैं तो मुझे मेरी समझ में तो कोई बात नहीं आ रही है। वसंत सेना कहती है अहमार्य चारुदत्तेन भणिता। अब वसंत सेना भी एक मिथ्या का आश्रय लेती है, जिसको कहते हैं ना तू डाल डाल मैं पात पात। तो अगर शर्विलक और मदनिका के प्लानिंग अगर इतने व्यापक हो सकते हैं तो वसंत सेना भी अपना एक नया तो कहते हैं वो चाल चलती है। लेकिन ध्यान रखेंगे, वो वसंत सेना इसलिए कर रही है कि वसंत सेना ने मदनिका और शर्विलक के मध्य के संवाद को भली भांति सुन रखा है। हमने बार बार बताया है कि मंच पर एक फ्रेम में वसंत सेना बैठी है और दूसरे फ्रेम में मदनिका और शर्विलक का संवाद चल रहा है और वसंत सेना कान लगा करके उनके संवाद को चुपके से सुन रही है, लेकिन ऑब्वियस नहीं होने देती कि वसंत सेना ने उन दोनों के संवाद को सुन लिया है। लेकिन सुनने के बाद वसंत सेना अब अपने ढंग से उसको प्ले कर रही है। तो कहती है कि आर्यम मुझे आर्य चारुदत्त ने जब मेरी भेंट हुई थी या जब मैं आभूषण देने के लिए गई थी, रखने के लिए गई थी आर्य चारुदत्त के घर, तो उस समय आर्य चारुदत्त ने कहा था कि यह इमाम अलंकारकम समर्पयिष्यति, अर्थात हे वसंत सेना, जो व्यक्ति इस अलंकार को, इमम अलंकारकम अर्थात इस आभूषण को समर्पयिष्यति, जो आपको सौंपेगा, तस्य त्वया यानी उसके लिए आपके द्वारा मदनिका दातव्या, यानी उस व्यक्ति को आप मदनिका को दे देना। जो व्यक्ति यह आभूषण लेकर के आएगा उस व्यक्ति को आप इस मदनिका को सौंप देना। ट्रैप है, क्योंकि ना तो इतनी अभी तक, बल्कि वसंत सेना और चारुदत्त में तो इस प्रकार के विश्वास के संवाद अभी तक नहीं हुए। बस एक दोनों इधर उनके प्रति उनके मन में अनुराग है और इनके मन में अनुराग है। अभी अनुरागों का परस्पर आदान प्रदान दोनों के मध्य हुआ ही नहीं है। हाँ, ये अवश्य है कि एक दूसरे के मनोभाव को दोनों भांप गए हैं, लेकिन शब्दों में ये बात निकल कर नहीं आया I love you. लेकिन फिर भी यहां तो प्ले हो रहा है, संवादों के माध्यम से खेल खेला जा रहा है। तो वसंत सेना ने भी नहले पे दहला मार दिया कि अगर आप चारुदत्त के यहां से ये आभूषण लेकर के आए हैं तो उसी चारुदत्त ने मुझे कहा कि जो आभूषण लेकर के आए उसको आप मदनिका को दे देना। तो वही ये तत्स एव, वही ये है एताम ते ददाति। तो इस प्रकार आप ये समझिए कि वह चारुदत्त आपको इस मदनिका को सौंप रहा है। इति एवं आर्येण अवगत अवगंतव्यम। इस प्रकार आप इसे समझें। तो आपको जो मैं मदनिका दे रही हूं ये मैं नहीं दे रही हूं भाई, जिसका आप आभूषण लेके आए उसी के कथन पे मैं उसके बदले में आपको मदनिका को लौटा रही हूं। शर्विलक मन ही मन स्वगतम, अरे विज्ञातो हमनया, ऐसा लग रहा है कि इस वसंत सेना ने हमारे मन की बात या हमारी सारी योजना को समझ गई है कि मैं क्यों आया, कैसे आया और किस प्रकार से आपके सामने ये आया। अब देखिए, नेचुरली कारण कौन बना यहां पर? शर्विलक यहां आया है मदनिका को लेने। शर्विलक को मदनिका की प्राप्ति हो रही है। अब शर्विलक को जिस मदनिका की प्राप्ति हो रही है उस प्राप्ति का इमीडिएट कॉज कौन है? चारुदत्त।
तो नेचुरली एक कर्टियस सेंटेंस शर्विलक के मुंह से निकल रहा है, साधु आर्य चारुदत्त साधु, या इसको ऐसे पढ़ें, साधु आर्य चारुदत्त साधु, अर्थात बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, या आम भाषा में thank you Charudatta, thank you, thank you very much, जिसको हम इंग्लिश में आम भाषा में आप सब आपस में बात करते हुए कहते हैं, ये यही है। हम इसका अनुवाद में ना जाएं कि आर्य शब्द का क्या अर्थ होगा, साधु शब्द का क्या अर्थ होगा, कुछ नहीं, सिंपलेस्ट वे में थैंक यू आर्य चारुदत्त। और उसके ऊपर के जो वाक्य है उनको जरा पढ़िए। कहते हैं कि गुणेष्वेव ही कर्तव्यः प्रयत्नः पुरुषः सदा, कि पुरुषों के द्वारा सदैव गुणों के लिए प्रयास किया जाना चाहिए। सदैव गुण की प्राप्ति के लिए ही हमारे एफर्ट होने चाहिए, हमारे प्रयत्न होने चाहिए, क्योंकि गुण युक्तो दरिद्रोपि, कि गुण से युक्त जब दरिद्र होता है, नेश्वर नेश्वर रघुनैः समः, वो गुण रहित धनवान से भी या गुण रहित राजा से के भी से भी वह बढ़कर होता है, उससे आगे होता है। अब देखिए कितनी ये हमारी परंपरा में सामान्य रूप से गुणेशु ही देखिए है ना, आ, आ, गुणाः पूजा स्थानेषु न च लिंगम न च वयः, उत्तर रामचरितम का यह वाक्य है कि सर्वत्र गुणियों की ही पूजा होती है, लिंग और आयु की नहीं। और तभी आपने देखा होगा कि जब महाकवि कालिदास कुमार संभवम के पंचम सर्ग में पार्वती की तपस्या की प्रशंसा करवाते हैं तो उसमें वो स्पष्ट रूपेण कहते हैं कि न धर्म वृद्धेशु वयः समीक्षते आदि। लेकिन जब यहां गुण के प्रसंग की हम चर्चा करते हैं तो हम कैसे भूल जाएं महाकवि कालिदास के कुमार संभवम के प्रथम सर्ग के तीसरे पद्य को। मित्रों, सबसे पहले इस विषय को समझिए कि किस प्रकार गुण के महात्म्य का प्रवर्तन यहां पर जो नाटककार मृच्छकटिकम् के नाटककार हैं वो कर रहे हैं कि सामान्य रूप से सारे मनुष्यों के द्वारा केवल गुण प्राप्ति मात्र के लिए प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि गुण से युक्त दरिद्र भी सम्मान का विषय होता है, लेकिन गुण से रहित जो ईश्वर हैं, गुण से रहित जो राजा हैं, गुण से रहित जो धन संपन्न व्यक्ति है, उनकी पूजा नहीं होती, क्योंकि गुणों की ही पूजा करनी चाहिए, गुणों की ही पूजा होती है। हम आप सभी जानते हैं महाकवि कालिदास ने, जैसा अभी मैंने रेफरेंस दिया आपको कि कुमार संभवम प्रथम सर्ग के तीसरे पद्य में वो कहते हैं, अनंत रत्न प्रभुवो, अनंत रत्न प्रभुवम हिमम न सौभाग्य विलोपि जातम, एको ही दोषो गुण सन्निपाते निमज्जतीन्दोह किरणेष्विवांक। प्रश्न आया कि जहां पर सैकड़ों गुण हो उनमें वस्तुतः जो है वह अब एक दोष भी अगर होता है तो वह छिप जाता है। महाकवि कालिदास कहते हैं कि एको ही दोषो गुण सन्निपाते, जहाँ पर गुणों का समूह हो, उन गुणों के समूह में एक दोष छिप जाता है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार चंद्रमा में इतने अधिक गुण हैं कि चंद्रमा के उन गुणों में एक दोष जो उनका कलंक है वह छिप जाता है। यह अलग विषय है कि वहाँ पर वह हिमालय की रक्षा कर रहा है, क्योंकि हिमालय के ऊपर जो बर्फ है ना, वह उनका दोष है, अवगुण है, लोगों के आकर्षण का केंद्र नहीं है। शैत्य जो है, शैत्य के कारण हर व्यक्ति की पहुँच उसे हिमालय तक नहीं है। इसीलिए उन्होंने कहा कि अनंत रत्न प्रभवम यस्य हिमम न सौभाग्य विलोपि जातम, प्रभवस्य यस्य हिमम न सौभाग्य विलोपि जातम, एको ही दोषो गुण सन्निपाते निमज्जति इंदोह किरणेश विवांक। लेकिन मित्रों, एक चीज ध्यान रखिएगा, इसी का विरोध महाकवि घटकर्पर ने किया है, कालिदास का भी विरोध किया है, और ये जो गुण युक्त दरिद्रोपि की जो बात है, जो गुण युक्त दरिद्र की भी सर्वत्र पूजा होती है, इसका विरोध किया है कि नहीं। और घटकर्पर कहता है कि एको ही दोषो गुण सन्निपाते निमज्जतीन्दो हरिति यो बभाषे न तेन दृष्टम कविना समस्तम दारिद्र्यमेकम गुण कोटिहारी। कि जहाँ पर करोड़ों गुण क्यों ना हो, लेकिन एकमात्र दरिद्रता हो तो उस दरिद्रता में सारे के सारे गुण छिप जाते हैं। और तब जाकर के प्रेमचंद को गोदान में कहना पड़ा कि गरीबों की स्त्री गाँव भर की भाउज होती है। उस एक व्यंग्य को समझने की कोशिश कीजिए। इसलिए जहाँ दरिद्रता होती है वहाँ पर गुण जो है उस दरिद्रता में छिप जाते हैं। ये अलग विषय है कि गुण सबके आकर्षण का केंद्र है, लेकिन जब सैद्धांतिक रूप से हम इसकी व्याख्या करते हैं तो इसके व्याख्या के इस पक्ष को समझना अनिवार्य है कि दरिद्र जो होते हैं उनके गुण नहीं देखे जाते। लेकिन बार बार परंपरा में हमें सिखाया और समझाया जाता है कि गुण युक्त दरिद्रोपि नेश्वर रगुण यह समा, कि गुण रहित धनवान के समान जो हो हैं, हैं उनके समान नहीं होते गुणयुक्त दरिद्र, अर्थात गुणों से युक्त जो दरिद्र हैं वे उनसे भी बढ़कर होते हैं। एनीवे, कॉन्टेक्स्ट में इसका जो संबंध है, जो इस प्रसंग में इसका जो भाव है, अर्थ है, वह सिंपली यह आ रहा है कि भले ही चारुदत्त दरिद्र क्यों ना हो, लेकिन उनमें इतने अधिक गुण हैं कि उन गुण के वशीभूत ही वसंत सेना आज मदनिका को हमारे समक्ष छोड़ने के लिए तैयार है चारुदत्त के कारण। तो भले ही चारुदत्त क्यों ना हो गरीब, लेकिन उसका जो गुण है वो सदैव पूज्य पूज्य है। और इसीलिए कहा गया कि गुणेष्वेव ही कर्तव्य प्रयत्न पुरुष सदा, कि गुण के लिए ही पुरुषों को सदैव प्रयत्न करना चाहिए।
जब वाद है, जब संवाद है, जब प्रतिवाद है या जब विवाद है, तो ऐसे क्षणों में, ऐसे स्थलों पर हमें इन विषयों को विमर्श के लिए रखना ही पड़ता है कि सार्वभौमिक रूप से यूनिवर्सली दरिद्रता के समक्ष गुण जो है वो तिरोहित तो हो जाता है। व्यक्ति कितना भी गुणी क्यों ना हो, लेकिन उनके पास धन संपत्ति नहीं है, सामर्थ्य नहीं है, तो उन गुणों की पूजा नहीं होती। साहित्य में भले ही क्यों ना लिखा हो, भवभूति ने उत्तर रामचरितम में क्यों ना लिखा हो, महाकवि कालिदास ने कुमार संभवम में क्यों ना लिखा हो, या मृच्छकटिकम कार नाटककार ने मृच्छकटिकम् के चतुर्थ अंक के बाईसवें पद्य में क्यों ना लिखा हो, लेकिन जो सामाजिक यथार्थ है, जो व्यावहारिक सत्य है, जो प्रायोगिक जो कथ्य बनता है, वो यही है कि दरिद्रों में गुण नहीं देखे जाते। और तब घटकर पर को कहना पड़ा कि एको ही दोषो गुण सन्निपाते निमज्जति इंदोह ऋति यो बभाषे न तेन दृष्टम कविना समस्तम दारिद्र्यमेकम गुणकोटिहारी। अस्तु, चर्चा चल रही है, उसके बाद बातें चलती रही और उसी का कंटिन्यूएशन है कि अपि च और भी गुणेषु यत्नः पुरुषेण कार्यः न किंचिदप्राप्यतमं गुणानां गुण प्रकर्षादुडुपेन शंभोरलंघ्यमुल्लंघितमुत्तमांगम। उसी गुण की प्रशंसा आगे होती है। मित्रों, हम आप सभी जानते हैं जो साहित्य है वो साहित्य हमारे लिए सन्मार्ग पर प्रेरित करने का कार्य करता है। मैंने भले ही गुण और दरिद्र के बीच में एक सामंजस्य उपस्थित करके हमने सामाजिक यथार्थ का चित्रण भले ही किया हो कि दरिद्रता में गुण विलीन हो जाता है, लेकिन विद्वानों का कर्तव्य होता है, कवियों का कर्तव्य होता है, साहित्यकारों का कर्तव्य होता है कि वे पॉजिटिव हमारे सामने रखते हैं। और इसीलिए उनको कहना पड़ता है कि गुणेशु यत्नः कार्य, कि गुण के प्रति प्रयत्न करना चाहिए। उसी का एक्सटेंडेड एक और श्लोक है, उसी का साम्य कि गुणेशु यत्नः पुरुषेण कार्य, पुरुषेण मनुष्य के द्वारा गुणेशु यत्नः कार्य, अपने ढंग से जोड़ लीजिए कि गुणेशु एव यत्नः कार्य, मतलब गुण के लिए ही प्रयत्न करना चाहिए। न किंचिदा न किंचिद प्राप्यतनम गुणानाम, और जिनके पास गुण होते हैं, जो गुणज्ञ होते हैं, जो गुण सहित होते हैं, उनके लिए इस संसार में कुछ भी अप्राप्य नहीं है। अर्थात जो गुणवान होते हैं उनके लिए सब कुछ प्राप्य है। अब सब कुछ प्राप्य का मतलब ये थोड़े होता है कि अमृत भी वो ले आएंगे और पारस पत्थर भी ले आएंगे, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि जब जब जिन जिन समस्याओं से वो ग्रस्त होंगे, उन समस्याओं से सफलतापूर्वक ऐसे गुणवान व्यक्ति जो हैं वो निकल उठते हैं। और तभी कहते हैं कि खड़ा रहा जो अपने पथ पर लाख मुसीबत के आने में, मिली सफलता उसको जग में, जीने में या मर जाने में। अर्थात ऐसी किसी भी चीज ऐसे व्यक्ति से, गुणवान व्यक्ति से, प्रतिभाशाली व्यक्ति से, धैर्यवान व्यक्ति से अगम्य नहीं होता। अब बात आई दूसरी पंक्ति कि गुण प्रकर्षा दुडुपेन शंभोह अलंघ्यमुल्लंघितमुत्तमांगम। गुण प्रकर्षात, गुणों के आधिक्य के कारण, गुण की अधिकता के कारण, गुणों के उत्कर्ष के कारण ही उडुपेन। अब उडुप शब्द का तृतीया विभक्ति एक वचन है। उडुपेन शब्द का अर्थ क्या होता है? मित्रों, आप लोगों ने महाकवि कालिदास के रघुवंश के प्रथम सर्ग के द्वितीय पद्य में, द्वितीय पद्य की दूसरी पंक्ति में पढ़ा होगा कि क्व सूर्य प्रभवो वंशः क्वचाल्प विषयामति तितीर्षुर दुस्तरम मोहात उडुपे नास्मि सागरम। तो वहां पर भी उडुप शब्द का प्रयोग है, लेकिन वहां और यहां जिस प्रकार उडुप शब्द का प्रयोग है उसके विश्लेषण और उसके प्रयोग को हम लोग जानेंगे। अभी किंचित विराम है, आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, हमारी ये चर्चा आगे बढ़ती रहेगी, लेकिन चूंकि ध्यानपूर्वक आप लोगों ने सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।